मध्य प्रदेश के फायर ब्रांड विधायक रामेश्वर शर्मा जी हमारे साथ मौजूद है। रामेश्वर जी, उत्तर प्रदेश में चुनाव हो रहे हैं और एक बार फिर राम मंदिर का मुद्दा बीजेपी ने कहीं ना कहीं उठाया है,
चुनाव का राम मंदिर से चुनाव का कोई संबंध नहीं है। बीजेपी की निष्ठाओं के साथ राम मंदिर का जो परिभाषित है। राम मंदिर में हम थोड़ा न्यायालय की प्रक्रिया का इंतजार कर रहे हैं और न्यायालयीन प्रक्रिया जो भी होती है उस पर जाते हैं। और जिस तरह का न्यायालय ने पूर्व में जो निर्णय दिया था उससे हमने सब लोगों ने स्वागत किया था और हमें उम्मीद है कि निकट भविष्य में भी न्यायालय उस पर अपनी मोहर लगाएगा और दोनों पक्ष सहमत होकर अयोध्या में राम का मंदिर का भव्य निर्माण होगा।
तो कहीं ना कहीं रुख में थोड़ी नरमी दिखाई दे रही।
रुख में कोई नरमी नहीं है, जो काम था वो हो गया है। राम मंदिर का निर्माण तो नरमी से ही होता है, गर्मी से थोड़ी होता है।
धारा
ईंटें उठनी है, गारा मचना है, मिस्त्रियों का उपयोग होना है, आर्किटेक्ट का अपना काम होना है, तो वो तो शांति से होगा, कोई वहां पर बम विस्फोट थोड़ी जरूरत है।
धारा 370 में आप क्या कहेंगे?
धारा 370 में भावनाएं परिवर्तित हुई हैं। जो कश्मीर आतंकवाद के साये में जीता था वो कश्मीर अब आतंकवाद से मुक्ति चाहता है। जो कश्मीर से पंडितों का पलायन किया गया था उस कश्मीर की विधानसभा ने सर्वसम्मति से ये प्रस्ताव पारित किया है कि जो कश्मीर पंडित यहाँ से भगाए गए हैं या भागे गए हैं उन सबको बुलाकर कश्मीर में निवास देना है। तो इसका मतलब धारा 370 मानसिक रूप से समाप्ति की ओर है। विधान का रहा इंतजार थोड़ा सा करिए, वो भी दिन आएगा।
नर्मदा सेवा यात्रा में आप काफी अग्रणी हैं, आप काफी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं विपक्ष का ये भी आरोप है कि जो अवैध उत्खनन होता है वो सत्ता पक्ष के लोग ही करते हैं।
अब विपक्ष तो इतना खुद चुका है कि अब उसके पास कुछ बचा नहीं है, ना तो उसके पास मुद्दे हैं ना समझने की अकल है। नर्मदा सेवा योजना इस बात के लिए है कि हिंदुस्तान के लोगों की जनभावनाएं, नदियों के प्रति जो भावनात्मक लगाव था उसको पैदा करना है। जिस माँ की हम पूजा करते हैं उस माँ में क्या गंदगी डालना है क्या, ये प्रश्न नर्मदा सेवा योजना से है। ये अगर समझ जाएंगे तो मैं समझता हूं कि विपक्ष को शायद नर्मदा जिंदा रहेगी तो congress भी जिंदा रहेगी, भाजपा भी जिंदा रहेगी, दूसरे दस दल भी पैदा हो सकते हैं। जब नर्मदा ही जिंदा नहीं रहेगी तो मनुष्य भी जिंदा नहीं रहेगा, क्योंकि कुछ नदियों से मनुष्य की संस्कृति का जुड़ाव है। अगर वो जिंदा रहेंगे, गंगा जिंदा रहेगी तो हिंदुस्तान की पहचान और हिंदुस्तान जिंदा रहेगा। वैसे ही नर्मदा जिंदा रहेगी तो मध्य प्रदेश जिंदा रहेंगे, जिस पर लोग राज करने का ख्वाब देखते हैं। और शिवराज जी ने नदियों के प्रति जो प्यार था और नदियों के प्रति जो भावनात्मक लगाव था उसको जागृत करने का काम किया है। इसलिए इसको उसी भांति में समझना चाहिए। नदी में से कितनी रेत निकल रही है और कब कब निकली है वो दिग्विजय सिंह जी से पूछा जाए तो ज्यादा अच्छा है। हमारे यहाँ इस तरह का कुछ नहीं है। और रेत भी जहां तक सवाल ऐसा है कि रेत एक ऐसी है जो बारिश के कारण, पहाड़ों के कटाव के कारण रेत के कण पैदा होते हैं। जहां पर उत्खनन आवश्यक है वहां पर किया जाता है। उत्खनन दोहन के रूप में किया जाता है, शोषण के रूप में नहीं। congress ने जिसका शोषण किया था भारतीय जनता पार्टी की सरकार में उसको दोहन की प्रवृत्ति में है। इसलिए हम कोई नर्मदा को खत्म करने वाला ऐसा उत्खनन ना तो मुख्यमंत्री जी कभी होने देते हैं, ना कभी भविष्य में होगा। congress अपने मंसूबों को साफ करे और नर्मदा सेवा योजना में सम्मिलित होकर नर्मदा मैया की पूजा करे तो उनके भी पाप कट जाएंगे।
रामेश्वर जी, एक सवाल आपके विधानसभा क्षेत्र से जुड़ा है। कोलार जो आपका क्षेत्र है वहाँ सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा अवैध कॉलोनियां जो हैं वो संचालित हो रही हैं, नालों को पाट दिया गया है, इसको लेकर आप कितने गंभीर हैं, क्या कुछ कार्रवाई करेंगे?
पुराने, पुरानी कॉलोनी है, तीस साल पुरानी, चालीस साल पहले बनी गई हैं। जितनी जहाँ पर जो सक्षम व्यवस्थाएं हैं उनका हम पालन करा रहे हैं। जहाँ जो नाले हैं उनको चैनलाइज कराने का काम कर रहे हैं, जहाँ जो सड़कें उपलब्ध है उनको सड़कें बनाने का काम कर रहे हैं। जो कॉलोनी लीगलाइज है वो लीगलाइज रहेंगी, जो अवैध हैं उनको लीगलाइज कराने का प्रयत्न कर रहे हैं। चूंकि हम नागरिक वहां रहने लगा है तो नागरिक को ज्यादा कानून ना बता के उसको सुविधा उपलब्ध कराना ये हमारा नैतिक दायित्व है, उसकी तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया रामेश्वर शर्मा जी, विधायक भाजपा।
Thank you sir, thank you.
तो कहीं ना कहीं साफ कर रहे हैं कि राम मंदिर का मुद्दा एक बार फिर बीजेपी उठाने को तैयार है, लेकिन जहां तक अवैध कॉलोनी का सवाल है फिलहाल उन पर कार्रवाई होती दिखाई नहीं दे रही है। कैमरामैन अनवर खान के साथ आशुतोष, India first news, भोपाल।